प्रस्तुत निबंध एक कुत्ता और एक मैना हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की सुप्रसिद्ध रचना है। इस रचना में उन्होंने भावात्मक शैली का प्रयोग किया है और बहुत ही साधारण घटनाओं को श्रेष्ठ रचना के रूप में प्रस्तुत किया है। पूरे निबंध में गुरुदेव रविंद्रनाथ का व्यक्तित्व झलकता हुआ आपको स्पष्ट दिखेगा। लेखक ने गुरुदेव से भेंट की एक घटना और उनकी सहानुभूति के आधार पर अपनी शैली का उल्लेख किया है। एक दिन गुरुदेव ने निश्चय किया कि वे आश्रम को त्याग कर अन्यत्र रहना चाहते हैं। वे श्री निकेतन के पुराने तीन मंजिले मकान में आकर रहने लग जाते हैं। उन दिनों ऊपर जाने के लिए लोहे की चक्करदार सीढ़ियों का प्रयोग करना पड़ता था। वृद्धावस्था में वहाँ पहुँचना बड़ा कठिन कार्य था, फिर भी बड़ी कठिनाई से उन्हें वहाँ ले जाया जा सका। लेखक ने छुट्टियों में गुरुदेव के दर्शन करने की ठान ली। यहाँ लेखक ने दर्शन शब्द का प्रयोग किसी अभिप्राय से किया है। जब भी लेखक किसी बाहर के व्यक्ति को लेकर उनके पास जाता था तो कहा करता था, एक भद्रलोक आपनार दर्शनेर जन्य ऐसे छेन। इस पर गुरुदेव मुस्कुरा देते थे और कहते थे कि दर्शनार्थी हैं क्या? वे तो लेखक को भी दर्शनार्थी ही कहा करते थे, यानी जो दर्शन के लिए आए हुए हैं वो लोग। उस पुराने मकान में गुरुदेव अकेले ही रहते थे, इसलिए वहाँ पर आश्रम जैसी भीड़भाड़ नहीं होती थी। जब लेखक वहाँ गुरुदेव से भेंट करने के लिए जाता है तो लेखक गुरुदेव को देखता है कि वो छिपते हुए सूर्य को बहुत ही ध्यान से, तल्लीनता से देख रहे थे। यह एक संयोग की बात थी कि उसी समय एक कुत्ता, जिसने शांति निकेतन में गुरुदेव का साहचर्य प्राप्त किया था, अपनी घ्राण शक्ति के बल पर वहाँ आ जाता है, यानी सूंघते सूंघते उनके पास आ जाता है। स्वर्गीय सानिध्य उनका जो है प्राप्त करना चाहता है कुत्ता, इसलिए उनके पास चला आता है। गुरुदेव उस पर अमृत स्पर्शी हाथ फिराते हैं और उसकी जो उनका स्नेह है कुत्ते की आंखों में स्पष्ट दिखाई देता है। अभूतपूर्व सुख जो कुत्ते को महसूस हो रहा है गुरुदेव के साथ मिलकर के, उसका कुत्ते का रोम रोम इस बात से बता रहा है कि वह स्नेह जो है उसके लिए कितना कीमती है।
कैसी अजीब बात है, उस कुत्ते को किसी ने मार्ग भी नहीं दिखाया, ना ही रास्ता बताया, फिर भी वह दो मील चलकर अपने स्नेह देने वाले के पास कैसे पहुँच गया। बाद में गुरुदेव ने इस कुत्ते को लक्ष्य करके आरोग्य में इस भाव की एक कविता लिखी थी। इसी कुत्ते पर एक कविता लिखी थी जो आरोग्य में लिखी थी उन्होंने। कुत्ते की करुण दृष्टि के भीतर उन्होंने स्नेह भाव के महान सत्य को देखा था, जबकि मानव मानव में यह स्नेह भाव नहीं देख सकता। कुत्ता एक इंसान में स्नेह भाव देख रहा है, उस प्रकार से गुरुदेव कह रहे हैं कि मानव दूसरे मानव में ऐसा स्नेह भाव नहीं देख सकता। उन्होंने यह भी बताया कि कैसे यह भक्त कुत्ता उनकी उपासना के समय उनके आसन के पास चुपचाप बैठा रहता है और जब वे पूजा के बाद अपना स्नेहपूर्ण हाथ उस पर फेरते हैं तो आनंद से खुशी मग्न हो जाता है, पुलकित हो जाता है। कुत्ता वास्तव में चैतन्यशील प्राणी है। वह बिना कारण के निस्वार्थ भाव के प्रेम भाव रखता है और उसी को वह भली भांति समझता भी है। करुण दृष्टि से आत्मसमर्पण के भाव जो है कुत्ता प्रकट करता है। गुरुदेव ने वाणी विहीन कुत्ते की करुण दृष्टि से एक महान सत्य देखा है, उसमें एक उसको सच्चाई दिखी है गुरुदेव को। इसलिए द्विवेदी जी ने कहा, कवि की मर्म भेदी दृष्टि ने इस भाषाहीन प्राणी की करुण दृष्टि के भीतर उस विशाल मानव सत्य को देखा है जो मनुष्य के अंदर भी नहीं देख पाता। इसके साथ ही लेखक दूसरी घटना का वर्णन करता है जो भी आश्चर्यजनक है। जब गुरुदेव की चिता भस्म को कलकत्ते के आश्रम में लाया गया तो वह कुत्ता बड़े सहज भाव से वहाँ आश्रम वासियों के साथ बड़े उदास भाव से उत्तरायण तक गया। हो सकता है कि उसे गुरुदेव के न रहने का दुख हो। इसी प्रकार लेखक अन्य प्रसंग का उल्लेख करते हुए बताता है कि जब गुरुदेव नए नए शांति निकेतन में आए थे और एक पुराने अध्यापक के साथ घूमने लगे तो गुरुदेव ने कहा कि आश्रम के कौवे कहाँ चले गए, उनकी आवाज़ ही सुनाई नहीं देती। लेखक ने महसूस किया कि सचमुच कई दिनों से आश्रम में कौवे दिखाई नहीं दे रहे। बाद में हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने लक्ष्य किया कि कौवे कभी-कभी प्रवास को चले जाते हैं, यानी दूसरी जगह पर रहने को चले जाते हैं। इसके बाद की घटना लंगड़ी मैना के संबंध में है। गुरुदेव ने उसे देखकर कहा, देखते हो यह यूथ भ्रष्ट है, रोज फुदकती है यहीं आकर। मुझे इसकी चाल में करुण भाव दिखाई देता है।
गुरुदेव को जब लंगड़ी मैना दिखती है तो उन्हें उस पर दया आ जाती है, इसीलिए वो कहते हैं कि उसकी चाल में उन्हें करुण भाव दिखाई देता है, यानी दया का भाव दिखाई देता है। गुरुदेव के कहने पर लेखक उस मैना में निहित करुण भाव को अनुभव कर सकता था। बाद में लेखक ने अपने अनुभव के आधार पर पाया कि मैना करुण भाव दिखाने वाला पक्षी नहीं है, बल्कि वह तो दूसरों पर अनुकंपा दिखाने वाली है, यानी दूसरों पर दया दिखाने वाली है। जिस मकान में लेखक रहते थे उसकी दीवारों में चारों ओर सुराख थे और उन सुराखों में मैना का एक जोड़ा हर वर्ष अपनी गृहस्थी जमाता था। लेखक द्वारा दीवार में ईंट लगा देने पर वे खाली स्थान का उपयोग करने में कोई कसर नहीं छोड़ते थे, यानी लेखक उस छेद को बंद कर देता था ईंट से, तो भी मैना उसको अपना घर बना लेती थी। अपना सारा काम बड़े उत्साह और परिश्रम से दोनों करते थे, यानी मैना और मैनी। इतना परिश्रम करने पर भी वे प्रसन्नचित्त रहते थे और उनके गाने जो थे बहुत ही खुश भाव से गाए जाते थे, प्रसन्न भाव से गाए जाते थे। दोनों पति पत्नी मैना में और पति मैना में अगाध प्रेम था, पर उस मैना में गुरुदेव ने करुण भाव की अनुभूति अनुभूति की थी, यानी महसूस किया था।
गुरुदेव ने मैना में जो करुण भाव देखा था, उस पर भी उन्होंने एक कविता लिखी थी। गुरुदेव ने अपने हृदय साम्राज्य में विचरण करके उस मैना की करुण दशा का अनुमान कर लिया था। वह बेचारी किसी परिस्थिति विशेष में पड़कर अपने प्रिय से विमुक्त हो चुकी थी। एक दिन वह मैना उड़ गई। इस प्रकार के विवेचन को देखते हुए हम कह सकते हैं कि कवि की दृष्टि में जो मर्मभेदी शक्ति होती है, उसके दर्शन अन्यत्र कहीं भी नहीं हो सकते। यानी कवि जो होता है वो किसी पशु पक्षी किसी पर भी अन्य उसका तात्पर्य लेकर के कविता लिख सकता है। कवि केवल मानव हृदय की ही बात नहीं समझते, अपितु मानवों से अलग पशु पक्षियों के स्नेह की भावना को भी सहज ही अनुभव कर सकते हैं। लेखक ने गुरुदेव रविंद्रनाथ के दर्शन करने वालों के संदर्भ में उन्होंने एक बात कही थी, जो ये कहा था कि मुझे अत्यंत खेद के साथ कहनी पड़ रही है कि दर्शन करने वाले लोग बहुत धूर्त होते हैं। वे समय, असमय, स्थान, अस्थान, अवस्था या अनावस्था का जरा भी ध्यान नहीं रखते। उन्हें यदि रोकने का प्रयास भी किया जाए तो वे रुकते नहीं हैं और दर्शन करने चले आते हैं।
दूसरों की सुविधा का उन्हें तनिक भी ध्यान नहीं होता। ऐसे दर्शन करने वालों से ही गुरुदेव रविंद्रनाथ डरे डरे रहते थे। लेखक ने गुरुदेव रविंद्रनाथ से एक बार अपने परिवार सहित मिलने के लिए जाना था, इसीलिए वह सीधा श्री निकेतन पहुंचा, जहां गुरुदेव बड़े आनंद में रहते थे। कविवर रविंद्रनाथ जी जब अपने पुराने तीन मंजिले मकान में आकर रहने लगे तो एक दिन उनके शांति निकेतन में रहने वाला कुत्ता दो मील का सफ़र करके आ जाता है और जिस पर भी वो कविता लिखते हैं, जैसा कि मैंने पहले आपको पाठ में बताया है। इस प्रकार से पूरी जो कहानी है कुत्ता और मैना पर टिकी हुई है। इस पाठ की पूरी जो सारांश है वो एक कुत्ते पर और एक मैना के करुण भाव पर टिकी हुई है। वे गुरुदेव रविंद्रनाथ जो थे अपनी मर्मभेदी दृष्टि से यह बता देते हैं कि मूक प्राणी भी अपने सहज भाव से मानव को महान सत्य के दर्शन करवा सकते हैं, यानी मनुष्यों को शिक्षा दे सकते हैं अपने सहज भाव से, सहज ज्ञान से, जबकि उनको ईश्वर ने बोलने के लिए मुख नहीं दिया है, यानी वो बोल नहीं सकते हैं, लेकिन अपनी जो उनकी भावनाएं हैं उनका वो एहसास मनुष्य को करा सकते हैं, जिससे मनुष्य को महान सत्य जो है जीवन का उसका पता लग सकता है। जबकि जो मिलने आने वाले थे उन्हें लेखक ने धूर्त कहा है, जबकि उन्हें ईश्वर ने बोलने की शक्ति और सभी शक्तियाँ, अन्य शक्तियाँ जो पशुओं में नहीं होती हैं वो भी प्रदान की हैं। तो इस निबंध में उन्होंने पशु और पक्षी का उदाहरण दे करके उनमें जो प्रेम, भक्ति, विनोद और करुणा जैसी मानवीय भाव हैं उनका विस्तार किया है।